करते हुए हैं वह इसलिए हुए है क्योंकि जम्मू विश्य विद्याले नहीं जाता है कि जम्मू कश्मीर का युवा पर लिखकर आगे बढ़े विद्याले की जब हम एडमीशन की नीतियों को लेकर देखते हैं तो वैब बहुत बड़ा एक उसमें लूपॉल देखने को मि चाहिए थार फोर स्मेस्टर में आपकी इंटर्नल एसेस्मेंट पास होनी चाहिए तब जाकर आपको फिर स्मेस्टर में एडमिशन मिलेगी जबकि पहले ऐसा नहीं था और जो नोटिफकेशन छे तरीकों निकाली जाती है प्रशासंदवारा उसमें ऐसा कुछ नहीं हिता तो मैं बिल्कुल नहीं है क्योंकि अगर उस नोटिफकेशन को हम देखते हैं तो उसके द्याद विश्व विद्याले में आने वाला बच्चा बिल्कुल कम हो जाएगा काल्जों में पन्ने वाला बच्चा अपनी पढ़ाई कंपली नहीं कर पाएगा मैं पूछना चाहू अगर जम्मु कश्मीर का युवा गलर रास्ते पर जाता है तो उसका जिम्यवार ये सरकार होगी ये जम्मु विश्व विद्याले का परशासन होगा हम चाहते हैं कि जल से जल इस नीती को बदला जाए और चातर ही तो की बात की जाए जो स्टूडेंट चाहता है उसकी ब पार हो जाए यूनिवर्स्टी के अंतर ना पहुंच भाए हम पिछले कुछ सालों के ग्राफ अगर देखेंगे जो जम्मु विश्व विद्याले में एडमिशन्स हुई वह ग्राफ लगातार गिरता जा रहा है क्यों कि जम्मु विश्व विद्याले समय समय पर सिर्फ औ लेकि इन पार्षियों को लेकर उनका कोई भी सही जवाब नहीं आया जब तक ये पार्षिय नहीं बथली चाहती है विद्यारती प्रिशत कड़ा विद्रो करेगा यहां से नहीं इलेगा वह हैं वह इसलिए हुए है क्योंकि जम्मु विश्व विद्याले नहीं जाता है क जमू कश्मीर का युवा पर लिखकर आगे बढ़े जाले की जब हम एडमिशन की नीतियों को ले कर देखते हैं तो वेब बहुत बड़ा एक उसमें लूपॉल देखने को मिलता है क्योंकि जबी जो चार साल का कोर्ट चल रहा है निए जुक्रिशन पालसी के अंडर उसमें युनिवस्टी ने फिस्समेंस्टर की एडमिशन के लिए एक क्राइटेरिया सेट किया है और उस क्राइटेरिया में कुछ ऐसा है कि आपका फर्स टैकिंस्मेंस्टर पूरा पास होना चाहिए थर्फ फोर्समेंस्टर में आपकी इंटर्नल एसेस्मेंट पास होनी चाहिए तब जाकर आपको फिर्समेंस्टर में एडमिशन मिलेगी जबकि पहले ऐसा नहीं था और जो नोटिफिकेशन छे तरीकों निकाली जाती है परशासंदवारा उसमें ऐसा कुछ नहीं हिता हो वलकि जब परशासंद फिर से एक नोटिफिकेशन निकालता है सा तरीकों वे वि विषय विद्याले में आने वाला बच्चा बिलकुल कम हो जाएगा काल्जों में पने वाला बच्चा अपनी पढ़ाई कंपली नहीं कर पाएगा मैं पूछना चाहूंगा इस परशासंद से इन सरकारों से कि क्या वो चाहते हैं जम्मू कश्मीर का युवा क्या गरों में बैठा रहे क्या स्ट्रेस में जाए क्या डिप्रेशन में जाए क्या घली रास्ते पे चले वगण करेख्ताव सब्सक्ष्मीर कर्स चाहता है तो उसका जिम्मू कश्मीर यह सरकार होगी का परशासन होगा हम चाहते हैं कि जल से ज़ाल इस नीती को बदला जाये चाटरीतों की बात की जाये जो स्टूडेंट केंपस नहीं रहने दिया जाता है क्यों ऐसे क्रैटेरिया बना जाते हैं जिस से 70-80% इंधर न बहुंच पाये हैं हम पिछले कुछ साल ओक ग्राव अगर देखेंगे जो जमू विश्य विध्याले में अडमिशन्स हुई वह ग्राव लगतार गिरता जा रहा है क्यों कि जमू विश्य विध्याले समय समय पर सिर्फ और सिर्फ्छ पॉलिसियां लेकर आया जिनमें स्टूडेंस के फैवर की क उनका कोई भी सही जवाब नहीं आया जब तक ये पाल्स ये नहीं बतली चाहते हैं विदार्थी प्रिशत कड़ा विद्रो करेगा यहां से नहीं ही लेगा